हेलो हेलो welcome बच्चों। तो वेलकम बच्चों, यहाँ पे एक नई अपडेट है एसएससी को लेके। एसएससी की अगर आप साइट पे जाते हैं तो एसएससी की साइट खोलिएगा, और ये आ, सिर्फ इनके लिए नहीं है जो 2023 में जिन्होंने पेपर दिया है उनके लिए तो है ही है, लेकिन नए बच्चे जो 2024 की तैयारी कर रहे हैं उनको भी ये चीज़ देख लेनी चाहिए कि क्या वैकेंसीज वगैरह किस तरह का डिस्ट्रीब्यूशन था, क्योंकि यही सब आपको एनालिसिस में अपने हेल्प करेगा कि आने वाले एग्जाम्स के लिए आप देख सकते हैं कि लगभग क्या वैकेंसी आई थी और क्या वैकेंसी अब आने वाली है और कितना सिलेक्शन होगा। तो यहाँ पे अगर आप एसएससी की साइट खोलेंगे और कैंडिडेट्स कॉर्नर में जाएंगे तो there is a tentative vacancy, उसको अगर आप खोलते हैं और यहाँ पे अगर आप टेंटेटिव वैकेंसी में जेई में जाते हैं तो जेई का एक नया नोटिफिकेशन यहाँ पे डिस्कस हुआ है, जिसमें वैकेंसीज जो है वो अपलोड होती हुई दिखाई दे रही है, जहाँ पे ये आपको दिखाई देगा। अगर मैं इसको डाउनलोड कर लेता हूँ इस फाइल को तो मैं आपको दिखा सकता हूँ। देखिए इसको थोड़ा सा देख लेते हैं हम लोग यहाँ पे फाइनल वैकेंसी करके। देखिए तो ये नोटिफिकेशन है बच्चों आप लोगों के सामने जो अपलोड हुआ हुआ है, जिसमें final vacancies for junior engineer civil mechanical electrical examination 2023 जो अभी हुआ है उसकी फाइनल वैकेंसी चार्ट यहाँ पे दिखाया गया है। अगर इसमें आप देखोगे तो आपको डिपार्टमेंट वाइज वैकेंसीज हैं, जैसे कि बीआरओ। अब यहाँ पे अब आप देख सकते हैं कि आपके पास बीआरओ ओनली मेल कैंडिडेट्स के लिए, जूनियर इलेक्ट्रिकल Mechanical के लिए टोटल यहाँ पे वैकेंसी 55, ठीक है, there is a 55 vacancies जो है वो दिखाई दे रही हैं, ठीक है। और अगर हम बात करें इधर तो यहाँ पे सिविल के लिए है, ये इलेक्ट्रिकल के लिए है, ये सिविल के लिए है। और सेंट्रल वाटर कमीशन जो है, अब देखो जेई इलेक्ट्रिकल यहाँ पे लिखा होगा बच्चों सीपीडब्ल्यूडी पे भी, जैसे सीपीडब्ल्यूडी जेई इलेक्ट्रिकल लिखा है, बट आपको याद होगा ये एलिजिबल दोनों के लिए था, इलेक्ट्रिकल एंड Mechanical के लिए, मतलब इसकी जो एलिजिबिलिटी थी वो पोस्ट का नेम जेई इलेक्ट्रिकल ही था, ठीक है, पोस्ट नेम जेई इलेक्ट्रिकल ही था, बट वो इलेक्ट्रिकल Mechanical दोनों के लिए था, ये याद रखिएगा सीपीडब्ल्यूडी वाला। तो इसमें वापस से कंफ्यूज मत होइएगा कि सर ये कैसे आ गया इसके लिए, ठीक है ना। तो याद रखिए ये वाला भी हमारे पास जो वैकेंसी था वो इसके लिए दोनों के लिए एप्लीकेबल था, इसीलिए आप लोगों को प्रेफरेंस भरने को मिला भी है बाद में। इधर अगर हम बात करें सेंट्रल वाटर कमीशन जो जूनियर इंजीनियर Mechanical, तो 23 वैकेंसीज ये भी है अपने पास। इधर अगर हम बात करें that is Farakka barrage project junior engineer mechanical, तो 8 वैकेंसीज ये भी है। और इधर अगर हम बात करें मिलिट्री इंजीनियरिंग से इलेक्ट्रिकल एंड Mechanical, तो 18 वैकेंसीज ये भी हैं। और ministry of port shipping and waterways के लिए अपनी एक वैकेंसी ये भी है, ठीक है ना। तो इसको हम पहले भी देख चुके हैं बच्चों। तो जो जो मैंने मार्क किया है there is a यहाँ पे 55 vacancies plus 124 vacancies plus 23 vacancies plus 8 plus 18 प्लस वन, तो वही 229 के आसपास ये वैकेंसीज जो टोटल मिलती हैं for mechanical, electrical mechanical, mechanical mechanical and electric and mechanical दोनों, ठीक है ना। ये हमारे पास टोटल वैकेंसीज का ब्यौरा था, जिसमें Mechanical की वैकेंसीज लगभग लगभग सिर्फ एलिजिबिलिटी जो है वो 200, हमने कुछ बात की थी 200 प्लस के लिए, तो 200 प्लस वैकेंसीज यहाँ पे हमारे पास अवेलेबल उस टाइम भी थी और अभी भी ये है। तो ये फाइनली रिवाइज्ड वैकेंसीज आपके सामने जो है वो शो की गई है, ठीक है ना, जो कि यहाँ पे रहेंगी। तो इस नोटिफिकेशन में यही ब्यौरा दिया गया है बच्चों। तो टोटल अगर आप बात करें कि जेई की वैकेंसीज टोटल कितनी आई थी, तो टोटल 1374 वैकेंसीज टोटल जेई की इस एग्जाम्स में आई थी, ठीक है ना। अब यहाँ पे बच्चों कलर ब्लाइंडनेस को देखो स्पेशली दिया गया है कि whether suitable for colour blindness yes और नो। तो यहाँ पे बच्चों साफ साफ है कि आपने देखा है बहुत बार एसएससी में सिलेक्शन जो है वो कलर ब्लाइंडनेस की वजह से भी रुक जाता है। तो वो चीज़ क्लियर करी गई है कि किस किस ऑर्गेनाइजेशन में कलर ब्लाइंडनेस जो है वो सूटेबल है या नहीं है। तो whether suitable for colour blindness yes और नो, तो suitable for colour blindness no. तो यहाँ पे सिर्फ यस, एक ये वाली सीपीडब्ल्यूडी वाली वैकेंसी जो है ये कलर ब्लाइंडनेस के लिए सूटेबल है। दूसरी अगर बात करें तो यहाँ पे सिविल वाली भी सेम कलर ब्लाइंडनेस के लिए सूटेबल है। और अगर इधर हम देखें तो यहाँ पे मिलिट्री इंजीनियरिंग सर्विस सूटेबल नहीं है, बाकी कोई भी सूटेबल। तो बहुत कम वैकेंसीज ऐसी हैं बच्चों सिविल में खासकर जो कलर ब्लाइंडनेस के लिए सूटेबल है। सिर्फ एक सीपीडब्ल्यूडी और एक जल शक्ति, जल शक्ति ब्रह्मपुत्र बॉर्डर जो बोर्ड जो लिखा है उसमें मिनिस्ट्री ऑफ जल शक्ति ब्रह्मपुत्रा बोर्ड, सिर्फ इसमें, और एक आपका दैट इज इन सीपीडब्ल्यूडी, सिर्फ यही दो वैकेंसीज हैं। और एक सिविल के लिए भी वही सीपीडब्ल्यूडी और ब्रह्मपुत्र बोर्ड, जहाँ पे कलर ब्लाइंडनेस जो है वो सूटेबल है, बाकियों के लिए कलर ब्लाइंडनेस सूटेबल नहीं है। तो इसके वजह से ऐसे में कलर ब्लाइंडनेस जो है उनको थोड़ा सा मेडिकल में डिस्क्वालीफाई होने का चांस रहता है। क्लियर है बच्चों, समझ आई? तो बस ये थोड़ा सा वैकेंसी का ब्यौरा था जो आप लोगों को देना था एक इन्फॉर्मेशन के तौर पे, ठीक है ना। बाकी आगे की प्लानिंग करिए, आगे की चीज़ों को सोचिए और अपने मल्टी एग्जाम्स की तरफ फोकस करिए। Thank you very much.